दोस्तों, सबसे पहले सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएं और सबसे पहले वाली ऑप्शन ऑल करें, जिससे हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाएगी।
जय श्री राम दोस्तों। दोस्तों, हमारी कहानियों पर आपका रिस्पांस बहुत कम आ रहा है। कृपया इसे लाइक करें और इसे शेयर ज़रूर करें, जिससे लोगों को कुछ सीखने को मिले। चलिए कथा की ओर चलते हैं। आज की कथा है कौवा और एक दाना तथा एक सेठ और साधु। आइए कथा श्रवण करें। बहुत समय पहले की बात है, किसी गांव में एक सेठ जी रहते थे। दोस्तों, कहते हैं कि दाने दाने पर लिखा है खाने वाले का नाम, परंतु उस सेठ को इस कहावत पर यकीन नहीं था। एक बार तो सेठ जी इसी बात पर एक साधु से बहस कर बैठे। सेठ जी आंगन में बैठे कुछ दाने चबा रहे थे, तभी एक साधु वहां से गुजरा। उसने सेठ जी से कहा, सेठ जी कुछ भिक्षा दीजिए। सेठ जी बोले, जाओ जाओ आगे बढ़ो। साधु बोला, मैं बहुत भूखा हूं, खाने के लिए कुछ दाने दे ही दीजिए। सेठ बोला, दाने मुफ्त में नहीं मिलते, बच जाएंगे तो मैं तुम्हें दे दूंगा। साधु ने कहा, सेठ जी कोई आदमी सारे के सारे दाने नहीं खा सकता, हर एक दाने पर खाने वाले का नाम लिखा होता है। यह बात सुनकर सेठ जी को बहुत गुस्सा आया। वो बोले, तुम अपने आप को कुछ ज्यादा ही अक्लमंद समझते हो। अगर हर दाने पर खाने वाले का नाम लिखा होता तो बताओ मेरे हाथ में जो दाना है इस पर किसका नाम लिखा है? दोस्तों, भगवान की मर्जी, किसको क्या पता अगले पल क्या हो जाए। साधु ने कहा, मुझे लगता है इस पर कौवे का नाम लिखा है, यह दाना कौवे का खाना है। सेठ जी ने कहा, देखो इसे मैं खाऊंगा, मुझे बताओ कहाँ है तुम्हारा कौवा। यह कहकर जैसे ही सेठ ने उस दाने को अपने मुंह में डाला तो सेठ जी को अचानक खांसी आ गई और वो दाना पेट में जाने के बजाय नाक में चला गया। सेठ जी की सांस अटक गई। आसपास के लोग दौड़े आए और जल्दी से सेठ जी को डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने तुरंत एक चिमटी ली और सेठ जी की नाक में फंसा दाना निकालकर फेंक दिया। तभी एक कौवा आया और उस दाने को चोंच में दबाकर उड़ गया। साधु भी वहीं था। वह बोला, देखो सेठ जी, उस दाने पर कौवे का ही नाम लिखा था। सेठ अब क्या कहता, वह अपना सर झुकाकर एक तरफ बैठ गया। दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को उत्तम ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।